Bageshwar Baba, I am only Dhirendra Krishna.
नहीं, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत स्वागत करना चाहूंगा tv9 bharatvarsh पर। आपका बहुत स्वागत है पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी, क्योंकि मैं आपको कि हमारी जुबान पे चढ़ा हुआ है बाबा बागेश्वर, और आप कह रहे हैं कि आप बाबा नहीं हैं।
ये आप लोगों ने बाबा बना बना करके बर्बाद से कर दिया है। <laughs>
बर्बाद कर दिया आपके जरिए। जिस तरीके से लोगों में बात जा रही है और लोग जिस तरीके से चर्चा कर रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है।
खैर ये मजाक किया था, पर बाबा हमको सुनना, हमारे हृदय से कोई पूछे हमें प्रिय नहीं। आचार्य शास्त्री जी महाराज, क्योंकि हमने कभी संन्यास नहीं लिया, हम साधु नहीं बने, और ये सब गुरु कृपा है। और हमें लग रहा है कि सनातनी हिंदू जाग रहा है, उसका ये परिणाम है। अभी तो कुछ परसेंट जागा, विचार करिए, कल्पना कीजिए, जब पूरा भारत का सनातनीय हिंदू जाग जाएगा तब।
सुरभि, एक चीज मुझे याद आ रही है, बाबा कह, मा, माफ कीजिएगा, आचार्य पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अभी भी बाबा चढ़ा हुआ है। आचार्य जी कह रहे हैं कि हिंदू जाग रहा है। मैं आपको कुछ दिखाना चाह रहा था, उससे पहले मैं आपसे एक सवाल ही लेना चाहता हूं। आपने कहीं कहा कि हिंदू कुंभकर्ण है, आपने कहा कि हिंदू,
यस, कुंभकर्ण के बाद अगर कोई सोया है तो हिंदू सोया है, हमने ये कहा। और ये आज भी कहते हैं कि 80% होते हुए भी ये हालत, ये दुर्दशा, ये बर्बरता, ये साक्षी का कांड, ये रामचरितमानस की प्रतियां जलना, ये साधु संतों पर उंगली उठना, ये हमारे राम को काल्पनिक बताना, राम सेतु को काल्पनिक बताना, राम राष्ट्र की कल्पना का विरोध होना, ये समान जीवन में सामाजिक समरसता का आ, लिए कोई जिए या बात करे तो उसका विरोध होना, ये जातिवाद का जहर, ये हिंदू मुसलमान की लड़ाई। तो हमें लगता है कि अगर कुंभकर्ण के बाद कोई सोया तो वो हिंदू सोया।
अच्छा चलिए, मैं आज प्रेजेंट की बात करती हूँ। सुबह से आप सब, आप हमारे बीच में हैं। आपकी दिनचर्या में आप कितना सोते हैं? आपकी दिनचर्या रहती कैसे है? क्या नाराजगी तो नहीं होती? क्योंकि आप ढाई बजे भी उठ के, मुझे पता है आप ढाई बजे भी अचानक उठ के कहते हैं कि मुझे अब आगे निकलना है, कहीं खास सफर पर निकलना है, तो आपके साथ रहने वाले लोगों को पता है? अब अपनी दिनचर्या भी जरा बता दीजिए।
हमारे साथ वाले लोग पहले पहले अनकंफर्टेबल, अनकम जो भी हो ना, हाँ कंफर्टेबल, अंग्रेजी ऊंचे लेवल की है हमारी, हम बहुत जल्दी सीखने वाले हैं।
कंफर्टेबल,
<laughs> तो अब तो वो बहुत सहज हो गए, उन्हें अनुभव हो गया, उसके आदत ही हो गए कि प्राय हमारे साथ जो आ, सुरक्षा में भी हैं वो भी अनुभवी हो गए।
हाँ। हाँ,
पहले वो सरकारी सुरक्षा में है तो उनका एक अलग अनुभव था, हमारे साथ एक अलग अनुभव है, लेकिन हमारी टीम पूरी परिपक्व है और हमारे जीवन का एक ही नियम है कि कोई नियम नहीं।
क्या बात है,
बस इसीलिए मैंने कहा खुद नहीं सोते और बाकियों को सोने का क्या मौका नहीं मिलता।
<laughs> और भाई बहन, बात यह है कि सोने वाले हिंदुओं को जगाना है तो खुद तो जागना पड़ेगा।
क्या बात है, बड़ी बात है।
बहुत
आप हिंदुओं को जगा रहे हैं, क्यों जगा रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है, इस पर मैं बात करूंगा। लेकिन आचार्य जी आपकी आज्ञा से, क्योंकि आप बाबा के नाम से मशहूर है और हमने अपने पूरे सेगमेंट में आप कई बार बाबा का इस्तेमाल किया है, तो हमारा जो आगे से नहीं करेंगे, आगे से नहीं करेंगे, <laughs> इस पर
अब अब कृपा करके मत करना, अभी हमें पराए घर भी जाना है। <laughs>
ये अच्छी इंटरेस्टिंग बात कही है।
भी आएंगे।
ये वीडियो देखिए,
<laughs> दिखाइए, ये तस्वीरें आ रही हैं, देखिए आचार्य जी आपकी तस्वीरें हैं, और जरा ये जो,
बिल्कुल,
नोएडा की तस्वीरें हैं ये।
हाँ और ये तस्वीरों में हम जो दिखाना चाह रहे हैं वो ये दिखाना चाह रहे हैं कि आपकी पॉपुलैरिटी किस तरह से दिल्ली से, नोएडा से, आसपास के अलग-अलग शहरों से, जहां भी आप कथा करते हैं इतनी भीड़ उमड़ पड़ती है, इतने विजुअल्स आ, इतने लोग आ जाते हैं जो विजुअल्स हैं, ये तो बड़े-बड़े नेताओं की सभा में ऐसे लोग नहीं आते। ये क्या भौकाल है आपका?
राजनीति से आप धर्म का कंपेयर नहीं कर सकते, कहां मिश्री और कहां नमक।
हम तो सेलिब्रिटी होने की बात कर रहे हैं, जो स्टारडम राजनेताओं के पास होता है और वही स्टारडम आज देखिए
नहीं नहीं नहीं
ये देखिए, ये, ये भीड़ देखिए महाराज जी।
आपके साथ है।
श्रीमान जी, हम इसके लिए भी आपसे प्रार्थना करें कि हम कोई स्टार नहीं है, हम कोई अभिनय करने वाले नहीं है, ना हम कोई स्पोर्ट्समैन है, हम एक अध्यात्म के ध्वज को लेकर चलने वाले। तो ये जो लोग हैं ये किसी सेलिब्रिटी को देखने या उसको फॉलो करने नहीं आए, ये अध्यात्म के लिए इस भारत में नई क्रांति को लेने आए हैं, सनातन की क्रांति।
तो आप ये कह रहे हैं कि आपने सनातन की एक नई क्रांति छेड़ दी है और ये लोग उस क्रांति को, तो आपको ये लोग उस क्रांति से जग रहे हैं, आप ये कह रहे हैं।
हमने नहीं, हमारे आचार्यों ने छेड़ी, हम उसको बढ़ा रहे हैं। जग रहे हैं, जगे हुए दिख नहीं रहे आपको, कितने जगह बैठे हैं। घर घर जय श्री राम की नारे, हिंदू राष्ट्र की बात होने लगी, ये आप लोगों के तक पहुंच गई। और ये जगना नहीं तो क्या है।
अच्छा चलिए, लेकिन इसी आधार पर मैं ये जानना चाहती हूँ, एक साधारण युवक, युवा संत, इस पूरे सफर में क्या-क्या आपने सीखा? क्योंकि आपका परिवार बढ़ चुका है, ये जितने लोग आपके साथ आज जुड़ रहे हैं, परिवार है आपका।
हमारा, हमारी आत्मा है, हमारा परिवार है, और बहुत कुछ सीखने को मिला अपनों से, परायों से। बहुत ही अवहेलनाएं सही, बहुत ही प्रसन्न वाले लोग भी मिले, अपने लोग भी बहुत हितैषी भी मिले, जो आज भी प्राण कदम से कदम मिला करके चलते हैं। तो ऐसे लोगों की भी एक मिलन हुआ। सीखने ना सीखने वाली कोई बात नहीं है, बस सनातन को जगाने वाली बात, सीधी सी बात
लेकिन आपका परिवार आचार्य जी अब देश की सरहदों को भी पार कर रहा है।
करना ही चाहिए।
आपके चाहने वाले पाकिस्तान तक में कई सारे ऐसे वीडियोस देखे, कई सारे आपकी कथाएं देखी जिसमें पाकिस्तान से महिलाएं आई जिन्होंने उन, आपको अपना भाई बना लिया।
ओह,
तो आपने एक बार यह भी कहा था कि मैं पाकिस्तान जा रहा हूं और पाकिस्तान में राम कथा करूंगा।
<laughs> कोई बुला नहीं रहा। देखो, पाकिस्तान भारत का बेटा है, तो वहां से तो पहले से नाता है अपना, पुराना नाता है, जब से वो अलग हुआ बेचारा, अपनी तो है वहाँ के लोग, तो वहाँ पर खैर ये संभव नहीं है, पर अगर कोई बुलाए तो हमें कोई दिक्कत नहीं।
हम्म हम्म
चलिए, मैंने जिस तरीके से शुरू में कहा था आप सुर्खियों में रहते हैं और अनगिनत वजहों से रहते हैं, सुर्खियां भी जानते हैं आप, हेडलाइंस जिस तरीके से अब बन रही हैं और पाकिस्तान की एक बेटी,
आप जैसे महापुरुष जब तक इस धरती पर हैं, हम सुर्खियों में हैं।
नहीं नहीं, क्या
<laughs>
लेकिन ए, ए, अब एक सुर्खियां देखते हैं क्योंकि एक हेडलाइन बनी हुई है सीमा को लेकर, सीमा हैदर को लेकर, जो पाकिस्तान से भारत आई हैं अपने प्यार की खातिर।
आचार्य जी सुर्खियां भी देखते हैं? ये पूछ रही है सुर्खी।
ओ, हम बहुत कम देख पाते हैं, हम बहुत कम समय निकाल पाते हैं निजी जीवन के लिए, देखने के लिए। हमारी ज़्यादातर अत्यधिक व्यस्तता समाज सेवा में, वो जो गुरु का प्रसाद है उस प्रसाद के पुरुषार्थ के लिए लगा रहता है। हमें जो गुरु ने कृपा दी है उसको बांटना, लोगों से मिलना, क्योंकि हजारों किलोमीटर से पैदल चल करके, कई बार गाड़ियां लेकर के, कई बार खर्च करके वो हमारे पास अपेक्षा के साथ आते हैं कि महाराज जी को, गुरु जी को मिलेंगे।
जी बिल्कुल,
नहीं, लेकिन उसमें एक पेज ये है महाराज जी कि उन्होंने कहा है कि वो इन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया है, जिनकी हम
युवा है।
अच्छा, जो आप सीमा की बात,
बात कर रहे हैं, सनातन धर्म अपना लिया है, और वो ये कह रही हैं कि अब मैं हिंदू में ही, हिंदुस्तान में ही रहूंगी, हिंदुस्तान में जाना भी पड़ा पाकिस्तान में तो नहीं जाऊंगी, यही मर जाऊंगी, और Sachin ही मेरा पति है।
सीमा की बात ये रही।
वो अपने पति को जो हैदर है उसको मान नहीं रही है और कह रही है कि हिंदुस्तान ने जो मुझे प्यार दिया है, जो यहां पर लोगों ने मुझे प्यार दिया है, इस हिंदू फैमिली ने जो प्यार दिया है, उसको मैं छोड़ नहीं सकती। तो इसको आप कैसे देखते हैं?
देखो भगवान, इस पे हम कुछ कह नहीं सकते हैं और कानूनी प्रक्रिया के साथ, कानून से बड़ा इस देश में संविधान है, इस देश में आईपीसी की धारा है, इस देश में एक व्यवस्था है, उसके साथ में सहर्ष अगर कोई आ रहा है तो जब राम जी ने <laughs> विभीषण को स्वीकार किया।
हम्म
चलिए एक और तस्वीर मैं यहाँ पर दिखाना चाहूंगी, क्योंकि मैं आज आपके एक साधारण युवक से युवा संत की बात जो मैं कर रही हूँ उसमें आपकी एक बचपन की तस्वीर भी हमारे पास है, और उसी बचपन की तस्वीर को देखते हुए मुझे बताइए क्या यादें आपकी जुड़ी हुई हैं। ये तस्वीरें बेहद खास हैं।
आ ये बहुत पुरानी कथा की, अच्छा ये तो बहुत सी हैं, ये पुराने बाबा जी हैं। <laughs> हाँ।
पुराने बाबा जी मतलब
पुराने बाबा जी।
अब ये जो मनमौजी, ये फक्कड़पन, ये कथाओं का क्रम है। बचपन में हम जब नौ वर्ष दस वर्ष की अवस्था से हम कथाक्रम में लग गए थे, तो खूब स्मृतियां हैं, आज भी हम भूले नहीं, जब भी मौका मिलता है याद कर लेते हैं, एक दो घंटे अकेले में बैठकर, बंद कमरा, लाइट ऑफ, फिर हम वो पुराने स्मृतियाँ, फिर वो हम जीते हैं। हमारी एक अंदर की एक जो स्थिति है वो अलग टाइप की है, हम उसको जीना चाहते हैं। और कई बार हम अकेले गाड़ी उठाकर सिंगल आदमी को लेकर पुराने घर पे चल देते।
एक एक स्मृति मैंने आपकी कहीं सुनी, आपने बताया कि आपके जो दादा गुरु थे उन्होंने आपको एक दिन बुलाया रात में, आप शायद आपने जिस अवस्था का जिक्र किया नौ दस साल के थे आप, और फिर आपने उनके उन्होंने आपके साथ कुछ क्रिया की और फिर वो जो सिद्धि आपको उसी रात में मिली, वो कुछ बताना चाहेंगे आप?
हाँ, वो बहुत घटना घटी थी। दरअसल पिताजी कुछ करते नहीं थे, बरसात का मौसम था लगभग में बरसात का, तो खप्पर वाला मकान टप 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 करके पानी गिर रहा था, तो दो दिन से कोई सोया नहीं था, घर में पानी भरा हुआ था।
हम्म
माँ जी पिताजी एक कोने में बैठे, हम छोटी बहन और भाई एक पलंग के नीचे अपने आप को बचा पा रहे थे। तो आ, हमारे मन में लगा कि दादाजी हमारे बहुत चमत्कारी और बड़े बड़े एम्बेसडर कार का ज़माना था उस ज़माना में, तो एम्बेसडर पर कार पर बड़े बड़े आईपीएस आईएएस ऑफिसर उनके पास आते थे।
हम्म हम्म
तो हमने कहा कि हम जाएंगे कोई भावना लेकर, कुछ हमें वो दे देंगे, पैसा धन रुपया या गड़ी हुई संपत्ति बता देंगे तो थोड़ा मकान बन जाएगा।
हम्म
और ये जो घर की स्थिति है उस दिन शायद चावल की रोटी घर पर थी जब, तो हम अपने दादा गुरुजी के पास में कुछ मांगे, चूंकि वो तो निर्मोही थे, साधु हो गए थे, उन्हें क्या लेना देना।
हम्म।
तो हम दादाजी को कहा कि आप दुनिया का भला करते हो, ऐसी ऐसी बात है और आज भोजन भी नहीं हुए क्योंकि घर पे कुछ है नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो ठहाका लगाकर हंसे, हमने कहा कि धन बता दो, ये बता दो। रात, हाँ बिल्कुल स्पष्ट है जो भी है।
आपने उनसे धन का पता पूछा?
बोले रात को आओ। वो घटना घटनी थी, हम रात को गए। उन्होंने कहा स्नान करो, हमने स्नान किया। एक नल था छोटा सा पहाड़ी के नीचे, नल में जाके कमंडल लेकर स्नान किया, गीले वस्त्र ही आए। आज भी हमें याद है, लाइट तो थी नहीं, जंगल, छोटा सा स्थान, बागेश्वर महादेव का छोटा सा स्थान, Bageshwar Baba, दस, हाँ नौ दस दस ग्यारह इसी बीच का, एग्जैक्ट तो नहीं, नौ दस ग्यारह के बीच।
आप नौ दस साल के थे तब।
यहाँ उन्होंने हाथ पकड़ा दादाजी ने और ले गए। बस जो भी वो होता है वो मीडिया का या टीवी का विषय नहीं है। घटना घटी, एक लाइट सी हुई, प्रकाश हुई, तो डर गए, बच्चे थे, शरीर कंपने लगा और बस उन्होंने थपकी देते हुए गुरुदेव ने कहा कि कह दो तुम हमारे हो हम तुम्हारे। बस हमने भी चिग्घाड़ कर कह दिया तुम हमारे हो हम
थोड़ा उसी आवाज बोल गए ना।
तुम्हारे। मतलब वो मतलब चिग्घाड़ते हुए वो एक अलग थी, मैंने कह दिया तू हमारा हम तुम, तुम हमारे हो हम तुम्हारे, और शरीर कांपते हुए घटना घट गई, कहानी बदल गई, बस।
हम्म।
गौरव, मुझे लगता है आज भी जब इसका जिक्र करते हैं तो आप भावुक हो जाते हैं, लेकिन
हम्म, वो हमारे जीवन के एक इमोशनली मतलब ये क्रियाएं बहुत,
लेकिन आपने बताया ना कि हाँ।
आपको, आपको, आप भावुक हो रहे हो घटना बताते हुए।
ये हमारे जीवन की एक ज़िंदगी बदलने की एक वो है। वो होता है ना, आपको उपलब्धि कब मिली, आप पहली बार कैमरा पर कब आए, किसके कारण आए, किसने आपका हाथ पकड़ के आपको माइक दिया, फिर आप
सही बात है।
हाँ हाँ।
क्या फील कर रहे थे, फिर आप डर रहे थे कहीं हम कुछ गलत ना पूछ दें, कुछ गलत ना बोल दें, कुछ गलत ना हो जाए, तो जो आपका होता फिर वो आप स्मृत रहते। और जैसे
आज ए, एक और आगे बढ़ने से पहले जानना चाहती हूँ, क्योंकि आपकी बचपन की तस्वीरें देख रही हूँ, 40-50 किलोमीटर आप जाते थे, कभी माँ से डांट पिटती थी? कोई ऐसे खास पल जब माँ ने कहा 10 साल का मेरा बेटा, माना घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी या घर की, अ, घर के लिए आप आगे जा रहे थे, लेकिन माँ से जुड़ी वो यादें जहाँ आपको लगता था माँ की फटकार में भी वो प्यार है।
हाँ, माँ के, माँ ने तो हमें बहुत बार डांटा, माँ ने समझाया बचपन में। हर विषय को हम अपनी माँ से बोलते थे, प्रत्येक विषय, प्रत्येक पहलू को। आज भी कुछ भी अच्छा बुरा होता हम अपनी माँ को बोलते हैं। हमारी माँ अनपढ़ है पर बहुत बड़ी दार्शनिक है। हमें हमारी हमारी ऐसी माँ के प्रति अपनी दृष्टि, तो वो हमारी माँ हमको डांटती थी, कई बार हमको समझाती थी ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना। तो बहुत सी डांटें हमें याद है।
तो जैसे अभी आपने कहा कि आप सन्यासी नहीं हैं, आप सन्यास नहीं लिया आपने, तो ज़रूर परिवार से जुड़े जुड़े होंगे। अभी मैंने अभी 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 आपने जो दादा गुरु की स्मृति बताई और उसमें आप जो भावुक है, मैंने ऐसा फील किया आचार्य जी कि आप कहीं ना कहीं परिवार को क्या मिस कर रहे हैं, याद आती है या कुछ है ऐसा जो आपको परिवार की बात करने पे भावुक कर देता है?
अभी भी जुड़े हो, जुड़े रहें। हमारा भारत ही परिवार है, भारत के प्रत्येक लोग हमारा परिवार है। अब तो हम इनको, लेकिन गुरु के प्रति हमारा जो कनेक्शन है वो बहुत अलग टाइप का है, बहुत अलग लेवल का है।
हम्म
हमारे जीवन हाँ।
वो दिख रहा है आपकी बातों में।
की शुरुआत गुरु है, हमारे जीवन का मध्य गुरु है, और कभी-कभी जब हम एकांत में कहते हैं तो हम अपने गुरुदेव से कहते हैं कि हमारा अंत भी आपके चरण है। और धीरेन्द्र को धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बनाया तो वो हमारे ग्रैंडफादर दादा गुरु जी।
आज अगर माता पिता के पास जाते हैं, सामने होते हैं, तो वो क्या कहते हैं?
कुछ नहीं, मुस्कुराते हैं, खूब थपकी लगाते हैं, प्यार देते हैं। पिताजी बहुत भोले हैं हमारे।
माँ खाने के लिए कुछ खास बनाती है?
हाँ, कड़ी, हाँ हमको पसंद है, वो कभी कड़ी लाती, हमारे पिताजी पूजनीय, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ।
मैंने सुना आपको खाने में खाने का टाइम नहीं मिलता और आप खाने के शौकीन हैं और उससे ज्यादा चाय के शौकीन हैं आप।
हम चलते फिरते खाते हैं। हाँ, चाय हम बहुत पीते हैं और चलते फिरते हम खाते हैं। गाड़ी में कभी कभी गाड़ी में ही खा लेते हैं, कभी मंच पर चढ़ने वाले होते हैं तो मंच के पीछे ये ग्रीन रूम होता है, उसी में जल्दी जल्दी कुछ नहीं, रोटी सब्जी साधारण।
क्या खाते क्या हैं आप?
आहार पे हमारा बहुत कंट्रोल है। कभी कभी बचपना फूट जाता है तो समोसा फुल्की <laughs> कभी कभी
चलिए अब एक कुछ खास पहेलियों का मैं रुख करना चाहूंगी, क्योंकि मुझे लगता है इसी के जरिए हम बड़ी इंटरेस्टिंग बातें आपके बारे में जानना चाहेंगे और इसीलिए इसे हमने नाम दिया है बाबा बागेश्वर का पहेली टेस्ट।
टेस्ट।
अच्छा, टेस्ट कभी टेस्ट सोचते ही दिमाग में क्या आता था पेपर करते वक्त?
अरे पेपर दिया हमने, पेपर दिया हमने, पेपर दिया। एक मासिक टेस्ट होता था तो रेगुलर तो नहीं दिया, पर
हाँ,
तो आज रेडी हैं टेस्ट देने के लिए?
दिया। हाँ, होना ही पड़ेगा।
<laughs> चलिए लाते हैं फिर पहली पहली लाइए पीसीआर।
कर भी क्या सकते जी।
देखिए इसमें आपका आपका इसमें पहली जो हम टेस्ट कर रहे हैं इसमें हम आपका कोई वैसा टेस्ट नहीं कर रहे कि आपको आता है नहीं आता। इसमें बस ये जानना है कि आप इस इन पहेलियों से हम आपके बचपन की यादें जोड़ने की कोशिश करते हैं। और इसीलिए पहला जो सवाल है हमारा वो ये है कि देश का आचार्य धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बताएं, जो पूरे देश को परिवार बताते हैं, देश का राष्ट्रीय खेल कौन सा है?
हॉकी,
क्या बात है,
आपको खेलना क्या पसंद है?
हाँ, क्रिकेट।
अरे <laughs> हमारे साथ खेलेंगे आप?
हाँ हाँ हाँ, कभी समय मिलेगा तो।
कभी समय मिलेगा तो खेलेंगे। तो।
हाँ, क्योंकि अगर अभी कह दिया।